नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिसंबर तक वैक्सीन के 30 से 40 करोड़ खुराक हो जाएंगे तैयार। वायरस के बढ़ते संक्रमण के बीच एक राहत भरी खबर है। वैक्सीन पर काम कर रही कंपनी ने संकेत दिया है कि इस साल दिसंबर तक टीके के करीब 300 से 400 मिलियन खुराक तैयार कर लिए जाएंगे। दरअसल सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अदर पूनावाला ने इंडिया टुडे के साथ बातचीत में बताया कि संभावित वैक्सीन की कम से कम 300 मिलियन खुराक दिसंबर तक उपलब्ध कराई जाएगी। आपको बता दें कि एसआईआई के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अदर पूनावाला ने कहा कि संभावित वैक्सीन की भारत में कीमत लगभग एक हजार रुपये होगी। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में 24 जुलाई तक छिटपुट बारिश के साथ प्रबल वज्रपात की संभावना है। पिछले 24 घंटा में राज्य भर में वज्रपात से सात लोगों की जान गई है, जिसमें palamu, लातेहार और हजारीबाग से चार सम्मिलित हैं। गिरिडीह के तीन किसानों की मौत कृषि कार्य के दौरान हो गई, जबकि महिला व बच्चे समेत आधा दर्जन से अधिक लोग जख्मी भी हुए हैं। जैक बोर्ड टेंथ ट्वेल्थ सभी विद्यार्थियों को पास किया जाए, Alok Dubey. Private school and children welfare association के प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को पत्र लिखा है। पत्र लिखकर दुबे ने निवेदन किया है कि संक्रमण वैश्विक महामारी के वजह से झारखंड अधिविद्य शिक्षा परिषद जैक बोर्ड कंपार्टमेंट परीक्षा को रद्द करते हुए कक्षा दसवीं एवं बारहवीं के सभी विद्यार्थियों को पास किया जाए। झारखंड में आज 435 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 106, पूर्वी सिंहभूम उनहत्तर, पाकुड़ पैंसठ, गोड्डा 35, लातेहार उन्नीस, साहेबगंज 17, धनबाद 16, सरायकेला 12, पश्चिमी सिंहभूम 14, चतरा 10, गिरिडीह 10, हजारीबाग 10, रामगढ़ 10, लोहरदगा 8, देवघर 7, palamu 7, गुमला 5, कोडरमा 5, गढ़वा 4, बोकारो 2, खूंटी 2, दुमका 1, सिमडेगा से 1 है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छह हज़ार दो सौ छप्पन है, जबकि दो हज़ार नौ सौ चौवालीस लोग स्वस्थ हुए और पैंसठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या ग्यारह लाख चौरानवे हज़ार पचासी है, जबकि सात लाख बावन हज़ार तीन सौ तिरानवे लोग स्वस्थ हुए और अट्ठाईस हज़ार सात सौ सत्तर की मृत्यु हो गई। राज्य में छः की मौत हुई, जो जमशेदपुर के टीएमएच से चार और धनबाद से एक और रांची से एक हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची 632, पूर्वी सिंहभूम 24, धनबाद 226, गढ़वा एक सौ सतासी, हजारीबाग एक सौ सतासी, लातेहार 160, चतरा 142, कोडरमा 138, गिरिडीह 114, पाकुड़ 110, रामगढ़ 107, साहेबगंज इक्यानवे, लोहरदगा चौरासी, बोकारो सतहत्तर, गुमला सड़सठ, सरायकेला इकसठ, पश्चिमी सिंहभूम पचपन, गोड्डा इक्यावन, देवघर पचास, सिमडेगा उनतीस, palamu बीस, दुमका पंद्रह, जामताड़ा तेरह, खूंटी से तेरह मरीज एक्टिव हैं।
झारखंड में स्कूल गृह मंत्रालय के निर्देश पर खुलेंगे। वायरस के बढ़ते संक्रमण के समय स्कूल खोलने को लेकर भारत सरकार की ओर से राज्य सरकारों से सुझाव मांगा गया है। इसके आलोक में झारखंड के स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने अपना सुझाव केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय को भेज दिया है। उसमें कहा गया है कि भारत सरकार के गृह मंत्रालय का स्कूल खोलने को लेकर जो दिशा निर्देश होगा, झारखंड सरकार उनका पालन करेगा। मुख्यमंत्री को दोबारा मिली धमकी, लोकेशन नीदरलैंड का। मुख्यमंत्री Hemant Soren को फिर से जान से मारने की धमकी ईमेल के जरिए दी गई है। इस बार ईमेल सर्वर का लोकेशन जांच में नीदरलैंड का बताया जा रहा है। आपको बता दें कि ईमेल के साथ एक जमीन संबंधी ब्यौरा भी अटैच किया गया है। मामले में साइबर थाना रांची में प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है। लॉकडाउन में सख्ती पर फैसला आज लेंगे मुख्यमंत्री। झारखंड में संक्रमण के बढ़ते आंकड़ों से मुख्यमंत्री Hemant Soren चिंतित हैं। ऐसे में उन्होंने संकेत दिया है कि राज्य में एक बार फिर से लॉकडाउन वन की तरह सख्ती की जा सकती है। आवश्यक सेवाओं को छोड़कर अन्य सभी तरह की छूट वापस ली जा सकती है। इस मुद्दे पर 22 जुलाई को होने वाली कैबिनेट की बैठक में मंत्रियों के साथ चर्चा की जाएगी। श्री सोरेन ने मुख्य सचिव समेत अन्य वरीय अधिकारी के साथ इस मुद्दे पर बैठक की। आपको बता दें कि इस बार सरकार कम से कम पंद्रह दिन तक सख्ती कर सकती है। इस पर टास्क फोर्स से राय ली गई है। झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स का फैसला, सप्ताह में तीन दिन दुकानें रहेंगी बंद। झारखंड में लगातार बढ़ रहे वायरस का संक्रमण को देखते हुए federation of Jharkhand chamber of commerce and industries ने एक बड़ा फैसला लिया है। जरूरी सेवाओं को छोड़कर अब सभी व्यवसायी प्रतिष्ठानें सप्ताह में तीन दिन बंद रहेंगी। झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मुताबिक शुक्रवार, शनिवार और रविवार को दुकानें नहीं खुलेंगी। झारखंड में 2021 तक गुटखा और पान मसाला की नहीं होगी बिक्री। झारखंड में 2021 तक गुटखा और पान मसाला नहीं बिकेंगे। सार्वजनिक जगहों पर सभी तरह के तंबाकू उत्पादों जैसे सिगरेट, बीड़ी, पान मसाला, हुक्का, खैनी, जर्दा, गुटखा और इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट के उपयोग पर 27 जुलाई 2021 तक के लिए पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया है। इस संबंध में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग झारखंड के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने एक आदेश जारी किया है। चौदह हजार झारखंडी अब भी दूसरे राज्य में झारखंड आने की लगाई गुहार। देश के विभिन्न राज्यों में अब भी झारखंड के तेरह हजार सात सौ अंठानवे प्रवासी श्रमिकों ने वापसी के लिए सरकार के कंट्रोल रूम पर अपना पंजीकरण कराया है। आपको बता दें कि कंट्रोल रूम की टीम ने सभी जिला प्रशासन के नामों का सत्यापन करने के बाद यह रिपोर्ट मुख्यमंत्री को सौंप दी है। सूत्रों के अनुसार मुख्यमंत्री ने कंट्रोल रूम और उपायुक्तों को मेडिकल प्रोटोकॉल का अनुपालन करते हुए श्रमिकों की वापसी के लिए संबंधित राज्यों के समन्वय करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि इन दिनों कई राज्यों में संपूर्ण लॉकडाउन होने के कारण वापसी में समस्या आ रही है।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण की पैकेज नवंबर तक जारी। संक्रमण को रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के बाद देश में गरीब की मदद के लिए शुरू की गई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना झारखंड के जरूरतमंद के लोगों के लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध हुआ है। बुजुर्गों, किसान, महिलाओं, दिव्यांगों एवं मजदूरों को केंद्र द्वारा दिए जा रहे पैकेज की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं का लाभ लगातार मिलता रहा। सरकार द्वारा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अभियान पैकेज को नवंबर तक जारी रखने का फैसला लिया गया है, ताकि संक्रमण काल में देश के गरीब और कमजोर लंबे समय तक बीमारी एवं आर्थिक कठिनाई से बच सकें। एएसआई चंद्राय सोरेन की मौत पर सीबीआई जांच हो, मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता सह पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने सीएम hemant Soren को पत्र लिखकर बीते 27 जून को बरहेट में हुए अपराधियों और पुलिस के बीच मुठभेड़ पर सवाल खड़ा किया है। श्री मरांडी ने सीएम से इस कथित मुठभेड़ की सीबीआई जांच कराए जाने की मांग की है ताकि दूध का दूध व पानी का पानी हो सके। ग्रामीण होंगे जागरूक तब घटेगा क्राइम का ग्राफ, गुमला एसपी। गुमला पुलिस कप्तान हरदीप पी जनार्दन अपने अभियान दौरे के क्रम में उग्रवादियों के गढ़ कहे जाने वाले गांव जयरागी पहुंचे। गांव में घटित घटना सहित नक्सली गतिविधियों के संबंध में ग्रामीणों से एसपी ने बात किया। आपको बता दें कि ग्रामीणों द्वारा एक पुलिस पिकेट बनाने की मांग पर पुलिस कप्तान ने कहा कि सबसे पहले आप लोगों को जागरूक होने की जरूरत है। जब तक आप जागरूक नहीं होंगे क्राइम ग्राफ बढ़ता ही रहेगा। संक्रमण के खतरे में झारखंड देश में चौथे स्थान पर। झारखंड में वायरस का संक्रमण बढ़ने का खतरा मध्य प्रदेश, बिहार और तेलंगाना के बाद सबसे अधिक है। ग्लोबल मेडिकल के एक अध्ययन में यह खुलासा हुआ है। आपको बता दें कि यह अध्ययन राज्यों में उपलब्ध मेडिकल सुविधाओं, वहां के स्वास्थ्य सूचकांकों, सामाजिक आर्थिक हालात, शिक्षा, जनसंख्या में आयु वर्ग अनुपात, घरों की सघनता तथा साफ सफाई के आधार पर किया गया है। जनरल ने इस आधारों पर संक्रमण के खतरे को लेकर भारत के राज्यों की स्क्रीनिंग की है, जिसमें झारखंड सबसे अधिक जोखिम वाले राज्यों में चौथे स्थान पर है। पंचायत सचिव मेरिट लिस्ट जारी करने की मांग। पंचायत सचिव के अभ्यर्थियों ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की मेरिट लिस्ट जारी करने का आग्रह किया है। अभ्यर्थियों ने बताया कि ग्यारह माह बीत जाने के बाद भी मेरिट लिस्ट जारी नहीं की गई, जबकि अभ्यर्थी मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं। अभ्यर्थियों ने बताया कि आयोग नियोजन नीति के मामले पर कोर्ट में लंबित होने का बहाना बनाकर अंतिम मेधा सूची प्रकाशित नहीं कर रहा, जबकि उसी नियोजन नीति के तहत अन्य एजेंसियों ने संविदा आधारित बहालियों इसी वर्ष में की है।
दीपक प्रकाश आज लेंगे राज्यसभा की सदस्यता का शपथ। भाजपा के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष एवं नवनिर्वाचित राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश 22 जुलाई को 11 बजे पूर्वाह्न संसद भवन में शपथ ग्रहण करेंगे। प्रकाश पहली बार झारखंड के राज्यसभा के सदस्य चुने गए हैं। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन के निधन पर गहरा दुख एवं शोक प्रकट किया है। उन्होंने मंगलवार को कहा कि टंडन का जीवन सदा जनता के लिए समर्पित रहा। वे संवेदनशील व्यक्ति थे। गिरिडीह के डाक सहायक के पास आय से अधिक 40 लाख की संपत्ति। गिरिडीह जिला के बरगंडा उप डाकघर के डाक सहायक पवन कुमार सिंह के पास आय से चालीस लाख नौ हजार नौ सौ रुपये की संपत्ति अधिक मिली है। इस मामले में सीबीआई की धनबाद स्थित भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने डाक सहायक पवन कुमार सिंह के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज किया है। झारखंड में कानून व्यवस्था की मशीनरी फेल, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने राज्य की बिगड़ती कानून व्यवस्था की स्थिति पर गंभीर चिंता व्यक्त करते हुए कहा है कि राज्य में कानून और व्यवस्था की मशीनरी फेल हो गई है। श्री दास ने मंगलवार को कानून व्यवस्था को रेखांकित करते हुए कहा कि राज्य की कानून व्यवस्था बद से बदतर हो गई है। रघुवर दास ने कहा कि राज्य का मुख्यमंत्री ही स्वयं को असुरक्षित महसूस कर रहा हो और जान से मारे जाने की धमकी देने वाला शख्स पुलिस की पकड़ से बाहर हो, ऐसी मजबूरी में प्रशासन को मुख्यमंत्री की सुरक्षा व्यवस्था और कड़ी करनी पड़े तो इससे अधिक चिंता का विषय क्या हो सकता है। तबलीगी जमात से जुड़े सत्रह विदेशी जेल से बाहर निकले। तबलीगी जमात से जुड़े सत्रह विदेशी नागरिक झारखंड हाईकोर्ट से बेल मिलने के छठे दिन मंगलवार को होटवार जेल से बाहर निकले। इससे पहले रांची सिविल कोर्ट में सभी सत्रह जमातियों की ओर से दस दस हजार का दो बेल बाउंड भरा गया। कागजी प्रक्रिया पूरी होने के बाद देर शाम सभी को जेल से रिहा हुई। लगातार बढ़ रहा है राज्य में वनों का दायरा, बत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत वन। मुख्यमंत्री ने कहा कि विभाग द्वारा निर्मित चेक डैम का जायजा ले, गर्मी के दिनों पानी क्यों समाप्त हो जाता है इस पर कार्य करे। पंचायत स्तर पर वन भूमि को चिन्हित करे, वन भूमि का संरक्षण जरूरी है। चिन्हित जगह पर वन भूमि की जानकारी देते हुए सूचना पट्टा लगाए जिससे अतिक्रमण न हो। राज्य में नौ लाख किसान को पीएम किसान योजना से नहीं जोड़ा गया। मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री किसान योजना पोर्टल में तेईस लाख किसान निबंधित हैं, नौ लाख किसानों का आवेदन लंबित है। ऐसा क्यों? अगर ये छूटे हुए किसानों का निबंधित हो जाता है तो राज्य के बत्तीस लाख किसानों को लाभ होगा। जल्द से जल्द निबंधन की प्रक्रिया आरंभ करें। हर छोटे मंझले और सीमांत किसान को योजना से लाभान्वित कराना है। इसे लक्ष्य मानकर करें ताकि 15 अगस्त तक इन सभी छूटे किसानों के खाते में योजना के तहत मिलने वाली आर्थिक सहायता दी जा सके। उक्त बातें मुख्यमंत्री hemant Soren ने मंगलवार को कही।
फॉरेस्ट गार्ड नियुक्ति मामले में जेएसएससी से मांगा जवाब हाईकोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एसके द्विवेदी की अदालत में फॉरेस्ट गार्ड नियुक्ति को चुनौती देने वाली याचिका पर मंगलवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार व झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को शपथ पत्र के माध्यम से जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। मामले में अगली सुनवाई तीन सप्ताह बाद होगी। इसे लेकर अनुज कुमार ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। palamu आने वाले को जांच कराना अनिवार्य, उपायुक्त। palamu उपायुक्त शशि रंजन ने मंगलवार को कहा कि जिला में वायरस के प्रसार को रोकने के लिए जिला प्रशासन द्वारा कई कदम उठाए जा रहे हैं। जिले में पूर्व में ही मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि अब जिले में झारखंड राज्य से बाहर से आने वाले व्यक्ति को अनिवार्य रूप से जांच कराना होगा। वहीं जांच रिपोर्ट आने तक अनिवार्य रूप से सरकारी अथवा गृह एकांतवास में ही रहना होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप हमें कमेंट कर अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.